नमस्कार साथियों, छत्तीसगढ़ के भीतर 70 सीटों पर मध्य प्रदेश के सभी 230 सीटों के ऊपर वोटिंग हुई और ठीक उससे 24 वोटिंग से 24 घंटे पहले मध्य प्रदेश के करीब तिहत्तर लाख तेईस हजार किसानों के खाते में जो है 2000 रुपए केंद्र सरकार ने भेज दिया। इसी तरीके से छत्तीसगढ़ के बाईस लाख छप्पन हजार एक सौ अस्सी किसानों के खाते में 2000 रुपए आ गए। तो सामान्य तौर पर चुनाव आयोग का नियम बहुत साफ यह कहता है कि जैसे चुनाव का ऐलान हो यानी नोटिफिकेशन जारी हो चुनाव के, उसके बाद कोई भी सरकार जो है वोटरों को प्रभावित करने के लिए पैसा बांटना तो दूर की बात है, किसी योजना का ऐलान भी नहीं कर सकती है। और तो और किसी भी योजना के पूरे होने के बाद वहां फीता तक नहीं काट सकती है, यानी उद्घाटन करने भी नहीं जा सकती है, क्योंकि इस समय में हर कोई चुनाव की प्रक्रिया के भीतर होता है और यहां पर सत्ता और विपक्ष मायने रखता ही नहीं है। इनके लिए एक इक्वल प्लेइंग फील्ड होती है और इसीलिए सरकार नहीं बल्कि तमाम कलेक्टर, एसपी, गवर्नेंस संभालने वाले तमाम नौकरशाह चुनाव आयोग के निर्देशों का पालन करते हैं। लेकिन मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की करीब करीब 18 जिलों के भीतर कौन किसे किस रूप में कैसे प्रभावित करता है, यह भी इस समय में खुले तौर पर नजर आ रहा था। तीसरी बात जो निकल कर के धर्म को लेकर के कभी भी कोई नेता अगर भाषण दे, संवाद बनाए, तो उसके ऊपर ना सिर्फ रोक ही लगनी चाहिए बल्कि उसके प्रचार पर भी रोक लगना चाहिए। लेकिन खुले तौर पर तमाम धार्मिक स्थलों का जिक्र ही नहीं बल्कि धार्मिक यात्रा कैसे कराएंगे और उस फ्री में कैसे यात्रा होगी, इसका जिक्र भी अगर सरकार के बंदे, सरकार के कार्यकर्ता अगर चुनाव प्रचार के भी ऊपर कर रहे हैं तो देश के गृह मंत्री अगर होंगे तो फिर उसे कौन रोकेगा। अगर फिर पैसा बांटने के लिए जिस बटन को दबाना है उस बटन को पीएम Modi अगर दबाएंगे तो फिर कौन उनको रोकेगा। याद आप कर लीजिए, association for democracy reform ADR की एक रिपोर्ट थी और सुप्रीम कोर्ट ने उसे दरवाजा खटखटाया था सुप्रीम कोर्ट में, तो उसके संकेत, संकेत यही थे कि जिस तरीके से इलेक्ट्रोल बॉन्ड से बात शुरुआत हुई थी और वह वोटिंग प्रक्रिया और ईवीएम तक पहुंचती है जो चुनाव को प्रभावित करती है। तो ऐसे में जब तक आप निगरानी खुद नहीं रखेंगे और पारदर्शी स्थिति अगर नहीं बनाएंगे तब तक बहुत बड़ा मुश्किल है इस लोकतंत्र को पारदर्शी तौर पर दुनिया के सामने बता पाना, रख पाना, कह पाना। दुनिया तो दूर की बात करते हैं, वोटरों के सामने भी सब कुछ ट्रांसपेरेंट है और उनकी साख जो है, यानी इस लोकतंत्र की जो साख है वो चुनाव के जरिए बहुत साफ सुथरी, बहुत सागोई के जरिए दिखाई दे। चुनाव आयोग, आयोग का यही काम है।
लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ है। तो क्या इस समय में बहुत बड़े सवाल है, बहुत सवाल हैं। पिछले चुनाव की तुलना में छत्तीसगढ़ हो, चाहे राजस्थान हो, चाहे मध्य प्रदेश हो, चाहे तेलंगाना हो, जो नकदी की जो जब्ती वहाँ से हुई, जो मादक द्रव्य पकड़े गए, उन तमाम राज्यों के भीतर एक एक हज़ार करोड़ रुपए से ज़्यादा जब्त किए गए। कुछ जगहों पर ये दो हज़ार करोड़ तक पहुँच गए थे। लेकिन किसको पकड़ा, किन्हें पकड़ा? तो उन्हें पकड़ा तो उनके खिलाफ एफआईआर लिखी गई क्या? एफआईआर अगर लिखी गई तो क्या उसके खिलाफ अदालत के अंदर पेश करते हुए उसे जेल में डाला गया क्या? जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी कुछ नहीं हुआ और ऐसा कुछ भी हो भी नहीं रहा। लेकिन चुनाव आयोग ने इस समय में अगर आप याद कीजिएगा तो एक बड़ा नोटिस जारी किया था और वो नोटिस किसी और को नहीं बल्कि कांग्रेस के नेता प्रियंका गांधी को लेकर के जारी किया था और कहा कि आप नहीं कह सकती हैं कि पीएम Modi ने जो मंदिर के भीतर लिफाफा डाला था उसमें इक्कीस रुपए हैं। न्यूज चैनल कह सकते हैं, आप नहीं कह सकती हैं। तो एक नोटिस इस रूप में जारी हुआ, लेकिन इस पूरे सिलसिले प्रक्रिया को आप पकड़िए, समझिए, जिन तीन चार राज्यों में चुनाव बचे हुए थे मिजोरम के बाद, वहाँ पर सबसे ज़्यादा वोटर किसान और आदिवासी हैं। इन राज्यों में जाकर के पीएम Modi किसानों के लिए कोई पैसा दान कर नहीं सकते हैं। इन राज्यों में जाकर के आदिवासियों की योजनाओं का ऐलान कर ही नहीं सकते हैं। तो पीएम Modi फिर उड़ करके वहाँ पहुँच गए झारखंड, और झारखंड से उन्होंने चौबीस हजार करोड़ की आदिवासी योजनाओं का ऐलान तक कर दिया। और ज़ाहिर है कि आदिवासी समुदाय जो है राज्य के चाहे अलग अलग हो, लेकिन वह एक साथ जुड़े रहते हैं आदिवासी समुदाय। जब उनके लिए योजनाओं का ऐलान होता है तो वह उन तक बात तुरंत पहुँच जाती है। तो क्या इन राज्यों में आदिवासियों की सीटें इतनी ज़्यादा है कि इसी समय में एक हड़बड़ाहट थी कि इस समय में किसी की हालत में आदिवासियों के लिए योजनाओं का ऐलान करें, तो पीएम Modi ने कर दिया। इसी समय में किसान सम्मान निधि जो दो दो हजार रुपए हर तीन महीने के चार महीने के अंतराल में जाते हैं, उसका ऐलान अभी ही करना था क्या? उसके ऊपर कोई रोक नहीं थी। चुनाव आयोग ने तो रोक लगाई नौकरशाही को जो प्रचार सरकार की योजनाओं को लेकर के करना है, उसमें चुनाव आयोग तो जागा था, उसकी आँखें तो खुली थी। उसने कहा था कि दरअसल चुनाव राज्यों में, चुनावी राज्यों में अभी नौकरशाह न जाएँ और वहाँ सरकार की उपलब्धियों का गुणगान बिल्कुल भी ना करें, यह सब कुछ आप करें चुनाव बीत जाने के बाद। लेकिन सवाल उठता है वहाँ पर सीधा पैसा ट्रांसफ़र किया जा रहा है, इसको कोई नहीं रोक रहा है। 25 तारीख को राजस्थान में वोटिंग होनी है और राजस्थान के भी छप्पन लाख पचहत्तर हजार छह सौ उनसठ किसानों के खाते में पैसा दो दो हजार पहुँच गए। यहाँ पर सवाल दो तीन बात और निकल करके आती है और समझना पड़ेगा। जब पूरे वोटिंग पैटर्न को समझे उससे पहले यह बात करना ज़रूरी है कि दरअसल ऐसा नहीं है कि राज्य के भीतर जितना सीमांत और छोटे किसान है सभी के खातों में पैसा पहुँचा, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। एक एवरेज जो औसत जो निकल कर गया, जो नौकरशाही की जो बतलाती है, जो जिस डिपार्टमेंट जिस विभाग के ज़रिए इस काम को अंजाम दिया जाता है उसके ज़रिए जो जानकारी निकल करके आती है, उनके यानी राजस्थान के भीतर उनहत्तर प्रतिशत यानी कुल किसान जो लाभार्थी है वो करीब करीब बिरासी लाख चौंतीस हज़ार है, लेकिन पहुँचा जिन खातों में पैसा है उनकी तादाद करीब छप्पन लाख पचहत्तर हज़ार है। यानी मध्य प्रदेश के भीतर जो है पंचानवे लाख तैंतीस हज़ार किसान लाभार्थी हैं वर्तमान में, लेकिन जो पैसा पहुँचा वो तिहत्तर लाख तेईस हज़ार छह सौ सत्रह खातों में दो दो हज़ार पहुँचे हैं। इसी तरीके से छत्तीसगढ़ के भीतर चालीस लाख अठहत्तर हज़ार आठ सौ नवासी है किसान लाभार्थी हैं सम्मान निधि योजना के, लेकिन पैसा पहुँचा बाईस लाख छप्पन हज़ार एक सौ अस्सी के आसपास। ये करीब करीब पचपन प्रतिशत राज्यों के किसान के हिसाब से। यहाँ पर किसान जो छत्तीसगढ़ में जो पचपन परसेंट क्यों नहीं है, यह भी समझना चाहिए कि 20 सीटों पर जो वोटिंग हो गई वहाँ पर तुरंत पैसा रिलीज़ करने का क्या मतलब होता है, और वहाँ पर रिलीज़ करके हमको वोट तो मिलेंगे भी नहीं, तो क्यों नहीं इस रूप में चीजों को देखा जाए। आने वाले समय में इसको करेक्शन किया जाएगा, लेकिन तत्काल में उन किसानों के खातों में तुरंत डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर डेबिट वो पहुँचना चाहिए। तेलंगाना में इससे असुविधा नहीं है। तेलंगाना में करीब करीब उनचालीस लाख चालीस हजार किसान हैं जो सम्मान निधि पाते हैं, वह पहुँचा है करीब करीब तीस लाख इकहत्तर हजार पाँच सौ अट्ठासी किसानों के खाते में दो दो हजार पहुँच चुके हैं। यह एक हिस्सा जो बहुत बड़ा महत्वपूर्ण एंगल था। यह इतने यानी उनहत्तर प्रतिशत का जो राजस्थान के भीतर है, सतहत्तर प्रतिशत मध्य प्रदेश में जो सबसे ज़्यादा है, छत्तीसगढ़ में पचपन परसेंट है जो सबसे कम है, तेलंगाना में भी इधर सतहत्तर अठहत्तर प्रतिशत के करीब किसानों के खाते में पैसा पहुँच गया। तो क्या केंद्र अपने तौर पर पैसा दे रहा है? चुनाव आयोग ने अपने तौर पर आँखें बंद कर लिया। बहुत बहुत बड़ी रकम नहीं है इस चुनाव के मद्देनजर देखे तो, लेकिन फिर भी आपको समझना होगा छत्तीसगढ़ के अंदर चार सौ इक्यावन करोड़, मध्य प्रदेश के भीतर एक हजार चार सौ चौसठ करोड़ रुपए, राजस्थान के भीतर में एक हजार एक सौ पैंतीस करोड़ रुपए यह पैसे जो है पहुँच गए, और झारखंड और तेलंगाना के भीतर 614 करोड़ रुपए पहुँचे। सामान्य तौर पर अगर पैसा ये दिए जाए बांटे जाए, जो जो ऐलान हो रहे हैं राहत रियायत के, और आज जो राजस्थान में जो अपना संकल्प पत्र जो दो दिन पहले Modi गारंटी के साथ जो भाजपा जारी किया, उसमें भी अगर आंकड़ों को समझिएगा जो राजस्थान के भीतर में, तो करीब करीब तत्काल में जो उनके ऊपर भार होगा वह करीब करीब जो दो दिन पहले दिया गया राजस्थान के भीतर पैसा वो एक लाख एक सौ पैंतीस करोड़ रुपए, एक हजार एक सौ पैंतीस करोड़ रुपए उस तुलना में अगर आप देखिएगा तो उन पर बोझ करीब करीब आठ से दस हजार करोड़ का और आगे बढ़ जाएगा। लेकिन ये पैसा तुरंत दे दिया गया। चुनाव आयोग ने इस पर कुछ नहीं कहा, चुनाव आयोग ने इस पर खामोशी बरत ली। यहीं पर पहला और एक और सवाल बनता है उस नौकरशाही का, जिस नौकरशाही के प्रचार प्रसार के ऊपर रोक लगा दी गई, यह कहते हुए कि आप सरकार की उपलब्धियों का जिक्र बिल्कुल भी नहीं करेंगे। लेकिन इन्हीं चार राज्यों के भीतर जब एक सौ छापे ईडी और IT ने इसी समय में मारे और जो तीन दिन पहले जो तेलंगाना के विधायक के घर पे छापे मारे गए थे, दो दिन पहले भी एक विधायक के घर पे छापे पड़े थे और यही स्थिति तमाम राज्यों में कमोबेश है। नोटिफिकेशन जारी होने के बाद क्या चुनाव आयोग से इजाज़त ली जानी चाहिए या फिर नहीं लिए जाने चाहिए या फिर सेंट्रल एजेंसी अपने तौर पे काम करेगी, लेकिन उसमें यह भी नज़र बिल्कुल आ रहा कि जो छापे मारे गए वह उसमें एक सौ बहत्तर छापे में से करीब करीब एक सौ बत्तीस छापे सीधे सीधे राजनीतिक दल से जुड़े हुए थे, उन राजनेता से जिनको चुनाव मैदान में उतर करके चुनाव लड़ना था। उन्हीं के खांचे को प्रभावित करने के लिए ईडी और IT सक्रिय हुई, सरकार के एजेंसी, सरकार के संस्था सक्रिय हो गए। इसी समय में जब नोटिफिकेशन दिया जा चुका है, लेकिन कोई नोटिस नहीं, कोई पूछताछ नहीं, कहीं किसी बात का ज़िक्र नहीं और करने की ज़रूरत भी नहीं। तो इसके बाद जो बहुत बड़ा महत्वपूर्ण सवाल था कि मध्य प्रदेश में जब जा करके गृह मंत्री अगर इस बात का ऐलान करते हैं कि अगर एमपी में भाजपा की सरकार बनी तो फिर ऑफ़ कॉस्ट आपको अयोध्या में रामलला के दर्शन भी करवाएँगे। और उसके बाद शुरुआत होती है धर्म का गान, अयोध्या के भीतर राम मंदिर का निर्माण, काशी विश्वनाथ का कॉरिडोर को बनाना, बाबा महाकाल की लोक वहाँ का बनाना, सोमनाथ मंदिर को सोने का बना देना, बद्रीनाथ केदारनाथ को भी पुनर्जीवित करना, ये सारी तमाम बातें। उसके बाद अतीत का ज़िक्र होता है कि रामलला को लेकर के तो 550 वर्षों तक जो अपमानित अवस्था में रखा गया धर्म को लेकर के, इसके आगे भी कई कदम आगे बढ़े जाते हैं, लेकिन चुनाव आयोग खामोश इस पर रहती है। अब यहाँ पर बहुत बड़ा सवाल उठता है कि जो सीधे चुनाव आयोग को लेकर के इसलिए भी करने की ज़रूरत है इलेक्शन कमीशन को लेकर, जब इन बातों का बात कर रहे हैं कि पहले आप इस बात को समझिए, जब भाजपा और कांग्रेस के बीच में जब आप वोटों को आंकड़े को आप समझिएगा तो इस रूप में आप इसको समझिए कि राजस्थान में जो पिछले बार वोटिंग ने करीब करीब साढ़े तीन चार, करीब करीब साढ़े चार करोड़ के लगभग वोटर थे, जिसमें साढ़े तीन करोड़ वोटरों ने वोट दिया, उसमें कांग्रेस ने एक करोड़ उनचालीस लाख वोट मिले थे कांग्रेस को, भाजपा को एक एक करोड़ सैंतीस लाख वोट मिले थे, यानी एक करोड़ सैंतीस लाख वोट पड़े थे, यानी करीब करीब दो दो लाख वोट का अंतर था। इस अंतर को मांझने के लिए किसानों तक अगर पैसा पहुँचा दिया जाए तो फिर क्या मुश्किल थी। इसको इस रूप में भी आप समझिए, जब जिक्र कर रहे हैं कि राजस्थान में इस बार पांच करोड़ किसान है, तो फिर पांच करोड़ वोटर जो है उसमें से करीब करीब किसान परिवार और किसानी के ऊपर जो निर्भर समुदाय है उनके तादाद करीब करीब साढ़े तीन करोड़ है। सीधे सीधे बात मध्य प्रदेश के भीतर जो वोटिंग हुई, मध्य प्रदेश के भीतर करीब करीब साढ़े पांच करोड़ वोटर पड़ते हैं, वो थोड़ा कम बेस हो सकते हैं। पिछले बार करीब तीन करोड़ अस्सी लाख ने वोटर डाले थे, वोटरों ने वोट डाले थे, करीब उसमें बीजेपी को एक लाख वोट, एक करोड़ छप्पन लाख वोट बीजेपी को मिले थे, कांग्रेस को एक करोड़ पचपन लाख वोट पड़े थे। लेकिन वहाँ पर जो है मध्य प्रदेश के भीतर कांग्रेस की सीटें ज़्यादा आई थी। अब वहाँ पर सवाल होता है कि वहाँ पर मध्य प्रदेश के भीतर में जो है, जो पंचानवे लाख किसान हैं और जो उनके परिवार हैं, उनमें से करीब करीब तिहत्तर लाख किसानों के खाते में या दो दो हज़ार रुपया पैसा पहुँचा, उन तिहत्तर लाख किसानों के परिवारों को अगर आप जोड़ दीजिएगा तो करीब करीब अढ़ाई से तीन करोड़ के बीच में वोटर के तौर पर किसान सीधे सीधे नज़र आता है। और उसमें श्रमिकों को जो अगर जोड़ दीजिएगा आप तो एक लिहाज से करीब करीब तीनों राज्यों के भीतर और तेलंगाना को भी अगर इसमें शामिल कर दीजिएगा चौथे राज्य में भी, किसान और मजदूर इस सीधे तौर पर सबसे बहुत बड़ा वोटर नहीं, करीब करीब 80 प्रतिशत वोटरों की तादाद किसानी और मजदूरी से जोड़ दीजिए आप। और इसमें करीब एक रेखाएँ अगर बनाइएगा तो एक रेखाएँ आपको आदिवासियों को बनाना पड़ेगा, उनको खींचना पड़ेगा, क्योंकि आदिवासियों को लेकर के और आदिवासी को लेकर के जो बात सुरक्षित सीटों को है इन राज्यों के भीतर, वहाँ जिस पार्टी ने कब्जा कर लिया था उस पर उसी की सरकार बनती है। यह हर राज्य का सच होता है और ये खास करके इन तीन राज्यों के भीतर, क्योंकि यहाँ के आंकड़े अगर शेड्यूल ट्राइब्स के हिसाब से आप देखिएगा तो, तो 25 सीटें राजस्थान की पिछले बार कांग्रेस वहाँ पे जीती थी, भाजपा नहीं वहाँ पे जीत पाई थी। मध्य प्रदेश के भीतर में जो सीटें हैं वह करीब सब मिलाकर के सैंतालीस सीट होते हैं जो S C S T and others के दायरे में आते हैं। शेड्यूल कास्ट अलग से पैंतीस सीटें हैं, लेकिन वहाँ पर उसमें से तीस सीटें जो पैंतालीस सीटें उसमें से तीस सीटें जो है वो कांग्रेस जीती थी, सोलह सीट भाजपा जीतती है। छत्तीसगढ़ के भीतर उनतीस सीट है शेड्यूल ट्राइब्स की, उसमें से तेईस सीटें कांग्रेस जीत गई थी। और इस बार अगर इन सीटों को प्रभावित करना है तो चौबीस हजार करोड़ की योजनाओं का जो ऐलान है, जो आदिवासी बहुल इलाके हैं उनको प्रभावित करने किया गया या फिर नहीं किया गया, चुनाव आयोग को यह देखने का काम है। लेकिन चुनाव आयोग ने इस पर नजर बिल्कुल भी नहीं दी। किसान, मजदूर और आदिवासी जो है, इन तीन दायरों के भीतर में राजनीतिक लाभ कैसे पहुँचाया जाए और डबल इंजन की सरकार में कैसे दिल्ली की सरकार कैसे आगे पहुँचा सकती है। और दिल्ली में इम्तिहान तो नौकरशाही का है, इम्तिहान परीक्षा तो चुनाव आयोग का भी है, तो चुनाव आयोग की खामोशी जो है खास तौर पर तब जब खुला संदेश इस देश के भीतर जब सरकार ने दिया कि चुनाव आयोग आयोग चुनाव आयोग की नियुक्ति तो हम ही करेंगे, यानी देश के पीएम ही करेंगे, तो तीन सदस्यीय पैनल को नियुक्त करना है, उसमें एक पीएम Modi होंगे, प्रधानमंत्री होंगे, एक विपक्ष का नेता होंगे और तीसरे व्यक्ति का प्रधानमंत्री को ही नियुक्त करना है जो उनके अपने मंत्रिमंडल का व्यक्ति होगा। तो सरकार को ही चुनाव आयोग की नियुक्ति करनी है।
और चुनाव आयोग को चुनाव सफल बनाना है और चुनाव सफल बनाने के लिए इस समय में जो कुछ भी होगा वह सरकार के ही अनुकूल होगा क्या? यह तो चुनाव से पहले की परिस्थिति है। जब हम आपसे ये बात कर रहे हैं कि करीब करीब 500 करोड़ से ज़्यादा की नकदी और कैश और उसके अलावा जिसका ज़िक्र है कि कहीं पर शराब पाया गया, कहीं पर कुछ और मिला, तो इसकी जो जब्ती की गई उसको लेकर के किसी एक व्यक्ति को भी जेल तक पहुँचने की स्थिति इस बार नहीं आई और नहीं आई है। इस परिस्थिति के भीतर कौन आरोप लगाएगा, कैसे आरोप लगाएगा और खास तौर पर जब आदिवासियों का जब ज़िक्र आपसे हम कर रहे थे तो करें तो जो ये पूरी बात है तो देखिए। जय हिंद।